तो यहाँ पर आपको पेटी कोट को अच्छे से टकल लेना है थोड़ा सा उपर बांद लिया है मैंने पेटी कोट क्योंकि यहाँ पर मैं बेनारसी साडी पहन रही हूँ जो की हेवी साडी है और साडी को हम पहनने के बाद आटोमेटिकली नीचे की साइट को आ जाती है तो कि साडी निकलेगी नहीं और एक जगह पर फिक्स रहेगी और उसके बाद साडी को अच्छे से मेरे राइट से होते हुए लेफ्ट के तब को टक कर रही हूँ प्लेन से अंदर घुसा कर अच्छे से सेट करके मैं साडी को टक कर रही हूँ अब मैं जो पल्लू पोर्शन है उसे मैंने पहले से ही प्लीड बना कर रखा है इसे हम घुमाते हुए अपने लेफ्ट हैंड के शोल्डर में रखेंगे और पल्लू का जो लंबाई है उसे आप अपने मर्जी से बढ़ा या छोटा कर सकते है अब हम फ्रेंट के प्लीड बनाएंगे तो यहां पर मैं लेफ्ट साइड से ही प्लीड बना रही हूँ तो यह वाला जो ट्रिक है प्लीड बनाने का यह मैंने पहले वाले वीडियो में भी आपको बताया है सारी प्लीडों को लेके हम टक कर लेंगे एक सेप्टी पीन के हैज से और बैली बनन को मिडल में लगते हुए हम सारी को पेटी कोट के साथ अच्छे से टक कर लेंगे तो यह हैवी सारी है टकिंग के टाइम पर अच्छे से सारी को प्लीन टक कीजिए क्योंकि नहीं तो पेट फूला फूला सा लगेगा जो कि बिलकुल अच्छा नहीं लगता है देखने में और साइट के प्लीट्स जो रहते है उसे बनाने के लिए जैसा मैं कर रही हूं वीडियो में आप भी बिलकुल उसी को फॉलो कीजिए कि आपका भी बिलकुल सेम वैसे ही बनेगा के लिए कहते आप इस यहां पर आप सारी का जो साइट का पोरिशन ने उससे निकालकर अपनी मुटाबिक से टाइट कर सकते हैं इसे सारी का लुक भी बहुत ही अच्छा आता है और प्लीट से बहुत अच्छे तरह से बने रहते हैं तो यहाँ पर मैंने ट्विस्ट किया एंड टक कर लूँगी और बाद बागी जो सारी का पोशन है उसे भी मैं अच्छे से टक कर दूँगे अब देख सकते हैं फ्रंट के प्लीट्स कितने अच्छे से बन चुके है अब शोल्डर के प्लीट्स मैंने पहले से ही बना रखे हैं अब मैं इन्हें बस सेट कर लूँगी तो मेरे प्लीट्स सेट हो चुके है और जो पल्लू को मैंने सेटी पीन से पिन अप किया था उसे में ब्लाउज के साथ पिन कर लूँगी तो मैंने साड़ी अल्मोस्ट तैयार हो चुकी है तस फाइनल टच अप दे रही हूँ तो मेरा साड़ी बिलकूल भी रेडी है और यह रहा फाइनल लुक तो यह वीडियो रिक्वेस्टेट था जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था उनका नाम मैंने मेंशन कर दिया है तो उन्होंने मुझे बोला था कि प्लीट वाली बिनारी से साड़ी पहनने के लिए तो मैंने पहन लिया है तो इस तरीके से आप भी टाई कर सकते हैं साड़ी को और कैसी लगा यह वीडियो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए और अगर वीडियो हेलफुल रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजे और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में करती हूँ तिल देन खेक क्यार बाबाई